केटनी परिक्षामा कोचिंग वगर नववानु पन नववानु परसंटाल मेलवी अमदवाद ना वंच चीरिपाले गुजरात मा प्रत्म क्रमांक मेल दो छे वंच चेरेपाले एंजिनेरीन करया बाद जीमेटनी तैयारी साथे मात्रब बे महिना कैटनी परिक्षानी तैयारी करी हती वंच आयायम अम्दवाद मां एंबिये करी प्रदान मंत्रे नरिंद्र मोधी ना स्टार्टप अभ्याननों हिस्सों बनवा मांगे छे दरेक विध्यार्तिनों स्वप्ना होई छे के परिक्षामा पहलू नंबर मिलवी ने परिवादनू नाम रोशन करे अमदवादना जानिता उद्योगपतिना पुत्र वंच चीरीपाले परिवादनू आ स्वप्ना पून करू छे वंच तमाम रेकोर्ट तोली ने केटनी परिक्षामा गुजरातनू नाम पन डोशन करू छे वंच चीरीपाले देश पनना मेलाक विध्यार्तियू साथे केटनी परिक्षापी हती जमा वंच नववादनू पॉइंट नववादनू परसनेटाइल मिलवी ने वंच चीरीपाले कोईपल क्लासिसमा जुड़या वगरज आज सिद्धी मिलवी ने युवादनूने नवी तिशा चिंदी छे कैट का एक्जाम था नवेंबर में नवेंबर अंत में था तो मैंने उसके दो महिने पहले से उसकी थोड़ी प्रेपरेशन स्टार्ट कर ले थी उसमें तीन सेक्शन होते हैं एक होता है वर्बल जो इंगलिश पे होता है एक होता है मैत और एक होता है डेटा तो मैट्स तो मेरा पहले से ही थोड़ी मेरी हमेशा से ही मेरा काफी इंट्रेस्ट राए दिल्चस्पी रही है तो वो तो लखीली मेरा ठीक ही रहा था उसके लिए जैसे कि मैंने बताया थोड़ी किताबे पढ़ना, थोड़ा पैसेजिस पढ़ते रहना, पेपर पढ़ते रहना, आर्टिकल्स पढ़ते रहना तो उन सब की मेडिली प्रेपरेशन थी आज सच मैंने कोई भी कोचिंग इंस्ट्यूट के द्वारा अपनी प्रेपरेशन नहीं की थी परिवार का रोल तो अब्विसली काफी जादा महत्वर पून रहता है कभी भी आप कोई भी अचीवमेंट करते हैं तो उनका सपोर्ट सब चीजे बहुत जादा महत्वर रखती है मेरा हमेशा से यही मानना था और मेरे परिवार का भी यही मानना था कि उन्होंने कभी भी मुझ पर किसी भी तरीके का कोई प्रेशन नहीं डाला था ना पढ़ाई करने के लिए ना नंबर लाने के लिए उनका अमेशा से यही मानना था कि जब भी तुम महनत करो अपना मन लगा करो ऐसी चीजे पढ़ो जिससे तुमें कुछ सीखने को मिले कैटनी परिक्षे मा 95.99% मिडवदार वंश IIM अमदाद माथी MBA करों मागे छे